सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मिलते रहे हमारे नोटिफिक्शन सबसे पहले आपको अपडेट जयना वालोग आपको एक चोटा सा अपडेट जयना वालोग और यमाहा MT-09 ब्यासिक्स वरेंट विच से रिसेंटि लॉंच इन इंडिया एंड यह वाइक दोस्तों काफी जबर दस्ते हैं बिकॉज MT-09 का ब्यासिक्स में काफी लोग वेट कर रहे थे एंड मोस्ट प्रोबैबली अभी आना वाले कुछ ताइम में आपको MT-03 है तो यह सब जो मॉडल्स अभी हो सकते हैं कि आपको इंडिया में इंडिया में देखने हो मिले तो अब दुस्तों करूँ है अपे MT-09 की तो यह काफी है अब में ल्ली दुस्तों यह जो आपने सेक्न में तीन भीक से कंपिट करती है इसका ओन्रोड प्रफमंस कैसा है विकोस आज की वोड़ो में में आपको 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 और परमस तो नहीं बत भागा क्वेश है की मेरा टेस्टरेट का जो जब आगी मुझे आज ही मिलना वाली थी बट विकोज अव दिस कुरोना यह सब ही चीज़े थोड़ी से लेट हो गी है लेकिन आज के सुड़ो में मैं आपको अपड़ेट बता हूँ है एंड जब आगी मुझे बाइक मिली की फॉरके स्ट्रेट तब इसका एक फुल रिवी थो जिब ही का थे यहे अच्छा बन जाता है एन बाइक के एफिशेंसी जए काफ आफव अच्छी होती है बेकोजиях support and torque and weight का जो आफे इंपोर आइक में काफे नष्या है यह मिल गिया गया, उसके बाए यह सब चीजों फोडी इंजिन तो दुस्तो आपको मैं सबसे पहले जो इस बाइक की प्रैसिंग बतागते हूँ तो इस बाइक का एक्षोर्म प्राइस है पूने के अंदर वो है 11 लाक्स रुपिस आपको जोए 847cc 3-cinder liquid-cooled 4-stroke dohs engine वहाल है जो कि 4-well engine रहेगा एंद फ्यूल इंजेक्शन आपको मिल जाएगा बट ओविएसली एंद यह जो दुस्तों इंजेन है ने काफ़े पावरफुल एंड एट फिफ्टीन बिएश्पी का जो है पावर पूट करता है एट टेन तोजन आ पिम एमना मैक्स टॉर को मिलता है 87.5 नुटन मिटर्स एट 8500 आप जो कि काफी इंपरीश हुए इन सेग्मेंट विकोज 115 बिएश्पी काप को पावर मिल रहा है एट 10,000 आप जो कि काफी अच्छा है यार अब दोस्तों आप मैं बात करो इस बाइक के कंपरिशन रिशो की तो हुआ है 11 इस तो 5 इस तो 1 विच इस अगें गूट इन सेग्मेंट नॉट बैड इन दोस्तों यह बाइक की जो मुझे सबसे जादा इंप्रेसिव चीज लगती है वो है कि यह बाइक 0-200 सिर्फ 3.40 सेकंड्स मिल जा सकती है जो कि यह काफी इमरीज हुआ है यार आप इमेजिन करके जो को 0-200 इन जस्ट 3.40 सेकंड्स मुझे यार काफी जावर जास लग ग जाते है आपको यार एंट फ्रंट टायर जो है 120 by 70 का एंड रियर टायर रहा है 180 by 55 का विचेस अगेंड गूट एंड 17 इंच का अलोबिल जे विचेस अप मेक्जिलर्स तो यह बी सब काफी आच्छा है यार स्पेक्स वागए रहे मैं कोई भी दिक्कत निया काफी इंपेस सब्स्वेशन जोब सब्सक्राइब तो यह सब स्कति एक की जा है तो आपको इसके अंदर जो फिलिक डीटार जाते है आपका जो रैइंग मोड पो मिलता एटरैक्शन कंट्वल काज़ू के जो शूश्वीच हवो मिलता है अब आपको फंक्शन से वह उप्रट पो सकते हैं अब दोस्तों गर इस बाइक के बाद की जाए तो वह है 120 mm विजस गुट फॉर राइडर ओफ 5.7 और 5.8 तो अगर आप टॉल राइडर हो तो आप इसको बाइक को इसले राइड कर सकते हो लेकिन अगर आपके हैट 5.6 या फिर 5.5 भी है तो भी कोई दिकत नियार आप इसको राइड कर लोगे अब अब अगर बात कर लो ग्राउंड की तो इस बाइक का ग्राउंड क्लियनस है 225 kmph जो कि यह बाइक इसली 7-8 सेगंड में रीच कर लेगी जो कि काफे इंप्रेसिव है यार इस बाइक में आपको 14 इंटर का फ्यूल लेंग मिलता है जो कि मेरे साब से एक सुपर स्पूर बाइक लाइक MT-09 के लिए बुरा नहीं है एंड फ्यूल एकोनोमी के अगर बात कर लो तो यह बाइक आपको सीटी में एप्रोक्सिमेटली नियर अबॉट 19 किलोमेटर पर अवर का जो है मैलेज देने वाली है जो कि अगेन एक 847 सेसी इंजिन के साब से कोई बीरियू बात नहीं है अब अगेन आपके राइडिंग स्राइल को पर डिपेंड करता है कि आपको उनसे मोड पर राइड कर रहे हो क्या स्पीड है क्या गियर रिशो है तो यह सब चिज़े डिपेंड करेंगी बट एक अंदाज अगर आप उबादा दो तो आप 20 किलोमेटर पर आवर तक जो है मैं लेज एक्सपेक्ट कर सकते हो इस ओके यार अब दूस्तों रिवीव कर बात कर लो तो आपको जो है तीन से चार दिनों में अगर मुझे बाइक मिल जाए तो एक शॉर लिए रिवीव मिल जाएगा फॉल रिवीव एंड लाइक फॉल रिवीव जो है सीटी राइट कर रिवीव दूँगा आपको मैं हावेस पर तो जो है शाहिद नना ही दू और मैं सोच रहो तो कि आगे एक लॉंग टर्म का आपको एक वीड़ो बाना के दे दूगा अगर आप चाते हो तो आज के सुटों के लिए इतना ही है और वीड़ो दोस्तों कर अच्छा लगा तो लाइक जरू कर देना इस टाबे फॉलो कर जकते हो इस्टा के आइड़े आपको सिंट के बशो हो लिए लिंक में इन डिक्स्रिप्टर में दिये अब मैं विलूंग अकल आपको मारे एक